ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
पैदा हुआ वसीम तो शैतान ने कहा इरशाद इरशाद। पैदा हुआ वसीम तो शैतान ने कहा लो आज हम भी साहिब औलाद हो गए। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपके सामने AIMAN RIZWI और आज बड़ी गुड न्यूज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ। जैसे कि आप तमाम लोग जानते हैं, एक आतंकी मुनाफिक आदमी जो अपने आप को WASIM RIZWI WASIM RIZWI कहा करता था, फाइनली हमने उसकी बारात को पूरे सजा कर, बेगैरती से सजा कर, चप्पलों की माला पहना कर, उसको ऐसी तरह से जलील कर कर उसकी बारात को रुखसत कर दिया है। हमने उसकी बारात को दूसरे आतंकी जो नरभक्षी स्वरानंद है उसके गुफा में भेज दिया है। आपको याद होगा कि WASIM RIZWI जो अपने आप को मुसलमान कहा करता था और जो ये दावे करता था कि वो कलाम पाक को बदल डालेगा, वो नया कलाम पाक लेकर आएगा, वो कलाम पाक की आयतें चेंज कर डालेगा। और मैंने जब भी कहा था कि किसी के बाप में हिम्मत नहीं है कि कलाम पाक की आयतें तो बहुत दूर की बात, जनाब वो एक ज़ेर या ज़बर भी चेंज कर ले, क्योंकि अल्लाह ताला ने कलाम पाक की ज़िम्मेदारी ख़ुद ली है। अल्लाह ताला ने ता क़यामत तक उसकी ज़िम्मेदारी ली है कि उसमें कोई चाह कर भी एक सिंगल वर्ड नहीं बदल सकता। कितने नमरूद आए, कितने शद्दाद आए, कितने फ़िरौन आए, कितने मूसाद वाले आए, इज़राइल ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन हमारे कलाम पाक से एक नुक्ता इधर से उधर नहीं कर पाया। फिर ये कौन था जो आया और कह रहा था कि मैं कलाम पाक चेंज कर दूंगा? ये तमाम का तमाम ड्रामा था। ये इनकी एक ऐसी साजिश थी कि ये लोग चाह रहे थे कि किसी भी तरह हम हिंदू मुस्लिम में एक तरह का डिवाइड कर दें और हम मुसलमान बन के मैं ये दिखा दूं जो एक मुसलमानों में दो फ़िरक़े बताए जाते हैं, शिया सुन्नी, हालांकि दोनों एक ही होते हैं, दोनों का मज़हब भी लगभग एक होता है। हाँ, थोड़ा डिफरेंट तरीक़ा हो सकता है, वो इंसान के अकायद पर मुनहसिर करता है तो, लेकिन इन्होंने उसी चीज़ को टारगेट करा कि हम शिया और सुन्नी में लड़ाई करवा देते हैं और कहते हैं देखो शिया और सुन्नी अलग हैं। उसी हरबे को इस्तेमाल करने के लिए आरएसएस ने अपनी एक गुफा में नाजायज़ औलाद पैदा करी जिसका नाम इन्होंने WASIM RIZWI रखा। कमाल की बात ये रही कि WASIM RIZWI को उत्तर प्रदेश, यानी जहाँ पर ठोक तंत्र चलता है, जहाँ पर आतंकवाद चलता है, जहाँ पर फैंटाकोला बाबा की सरकार है, वहाँ पर वक्फ बोर्ड का चेयरपर्सन बनाया गया और ये बड़ा खुश था कि मैं मुसलमान काउंटेबल होता हूँ, लेकिन ये मुसलमान नहीं था। हालांकि जब इसने खुराफात भौंकनी शुरू करी तो इसकी फैमिली ने इसको लात मारी, इसकी दो बीवियाँ इसको छोड़कर चली गई, इसकी औलाद ने लात मार दी। अब क्योंकि इसको पता था कि मेरी ज़िंदगी मुसलमानों के कम्युनिटी में सेफ़ नहीं है, मैं कभी भी उस तरफ जा ही नहीं सकता, तो अपनी जान बचाने के लिए इस निगोड़े ने दूसरे आतंकवादी नरभक्षी स्वरानंद के पास जाकर पनाह ली, क्योंकि दोनों ही एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं। वो भी एक ऐसा सुअर है, नहीं नहीं बल्कि सुअरों के झुंड में ये चला गया, पूरा का पूरा ऐसा सुअरों का झुंड है जो लगातार इस्लाम को टारगेट करता है, कलाम पाक को टारगेट करता है, मज़हब को टारगेट करता है। लेकिन कमाल की बात यह है कि शिकार खुद यहाँ शिकार हो गया। जो बंदा इस्लाम को बदलने के लिए इतनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था, पूरी उम्मीद ऐसे कर रहा था कि नहीं भाई जैसे कर गुजरेगा, जो बंदा पूरी खुराफाती भौंक रहा था वो खुद उस चीज़ को छोड़कर निकल गया। हाय अल्लाह, कितनी बेइज्जती है, बेइज्जती का जनाजा। मुझे मालूम है आप लोग कहेंगे लफ्ज़ बेइज्जती नहीं बेइज्जती होता है, लेकिन इस जाहिल के लिए बेइज्जती ही ठीक है। तो आज WASIM RIZWI फाइनली हिंदू हो गया है। WASIM RIZWI ने इस्लाम को छोड़ दिया है उसके बकौल, जबकि हम तो शुरू से कहते चले आ रहे हैं कि वो इस्लाम में था ही नहीं। मैं तो कितनी बार आपके सामने बोला, लाइव में कितनी बार बोला कि WASIM RIZWI तुझे जो भौंकना है तू भौंक, लेकिन हमारा नाम जो है वो WASIM RIZWI जो एक मुस्लिम नाम है वो हमें लौटा दे। और WASIM RIZWI ने मेरी इस बात को मानते हुए हमारा नाम हमें दे के नरभक्षी स्वरानंद का जाकर भाई बन गया। आप खुद सोचिए, जो जिस मज़हब में पैदा हुआ वो उस मज़हब का वफ़ादार नहीं हुआ। यहाँ पर लगातार रायते फैलाता रहा, यहाँ पर लगातार नफ़रतें बांटता रहा, तो किस तरह यकीन करा जाए कि WASIM RIZWI अब दूसरे मज़हब में चला गया है, वहाँ पे त्यागी जो बन गया है, क्या वहाँ पर जाकर उनका वफ़ादार होगा? जो अपनी माँ का वफ़ादार नहीं हुआ, जो अपनी कम्युनिटी का वफ़ादार नहीं हुआ, जो अपने बाप का वफ़ादार नहीं, अपनी बीवी का वफ़ादार नहीं, वो क्या दूसरे मज़हब का वफ़ादार होगा? देखते जाइए, वो वहाँ पर भी लात मारकर निकाला जाएगा, क्योंकि ये धर्मी है ही नहीं, ये अधर्मी इंसान था। और आज तमाम मुसलमानों के लिए हर्ष उल्लास का दिन, यानी बहुत मुबारक दिन है, खुश होने का दिन है। हालांकि आप लोगों को लगेगा कि नहीं, ये खुश होने का दिन नहीं है, लेकिन अगर WASIM RIZWI को देखा जाए, जिसने हमारे मज़हब को टारगेट कर रखा था, जो हमारे ऊपर लगातार एक तरह का टॉर्चरिंग कर रहा था, टॉर्चरिंग बम था, जो, अ, लोग ये कहते थे WASIM RIZWI तो तुम्हारी कम्युनिटी का है, देखो मुसलमान है, देखो मुसलमान होकर कलाम पाक को बोला, देखो मुसलमान होकर ये कह रहा है कि कलाम पाक की आयतें ऐसी हैं जो जिहादी हैं, जो आतंकवाद को बढ़ावा देती हैं। मतलब लोग इसको पता नहीं क्या समझ रहे थे, डॉक्टर समझ रहे थे, स्कॉलर समझ रहे थे, साइंटिस्ट समझ रहे थे, नामालूम क्या क्या समझ रहे थे, लेकिन समझने वाले सारे के सारे गुफाओं से ही पीएचडी कर कर आए थे।
तो WASIM RIZWI जब तीसरी बार वक्फ बोर्ड का चेयरपर्सन नहीं बन पाया तो फाइनली इसने वही काम करा जो ये था। हम तो पहले ही से कहते चले आ रहे थे ये अधर्मी गुफाओं की नाजायज़ औलाद था और ये अधर्मी गुफाओं में वापस जा चुका है और वहाँ पर जाकर अब ये रायता फैलाएगा। एक आतंकवादी ने दूसरे आतंकवादी को बढ़कर गले लगाया है, न, यानी नरभक्षी स्वरानंद। आप जानते होंगे डासना मसूरी का ये वही उल्लू की शक्ल वाला चश्मे वाला एक ऐसा गेंडा है, एक ऐसा ज़ाफ़रानी गेंडा था जो खुद 12 साल के बच्चे को पानी पीने पर इतनी बुरी तरह टॉर्चर करके इसने अपना आप को बहुत बड़ा राक्षस साबित करने की कोशिश करी थी। ये वही गेंडा है नरभक्षी स्वरानंद जो लगातार इस्लाम को टारगेट करता था। ये वही नरभक्षी स्वरानंद है जो इतना नरभक्षी हो गया कि इसको बात करने की तमीज़ नहीं रही। पहले इस्लाम को टारगेट करता था तो इसको कमीन मिश्रा जैसा, यानी कपिल मिश्रा, बिल्कुल सही पहचाना, दिल्ली दंगे का मास्टरमाइंड, दिल्ली का ऐसा आतंकवादी जिसने दिल्ली में मुसलमानों के खून से होली खेली थी, उसने इसको फंडिंग करके दी। जब इसने इस्लाम को गालियां देनी शुरू करी तो कमीन मिश्रा ने 50 लाख की फंडिंग करके इस नरभक्षी स्वरानंद की जेबें गुल्लकें भरी। अब नरभक्षी स्वरानंद को क्योंकि भौंकने का बुखार है, तो अब ये जब भौंकता है तो सोचता नहीं मैं किसके बारे में भौंक रहा हूँ, तो ये इतना खुला सांड हो गया, ऐसा खुला सांड हो गया कि इसने मेरी नॉन मुस्लिम बहनों के बारे में भी बोला। बोलता है कि मुसलमानों को देखो, मुसलमानों की लड़कियां, मुसलमानों की औरतें छाती दबा कर जाती हैं, यानी वो बाइज़्ज़त तरीके से रहती हैं, वो हया के दायरे में रहती हैं, और हमारे मज़हब में हमारी हिंदू लड़कियां छाती फुला फुला कर चलती हैं। मतलब इसको तमीज़ नहीं किसके बारे में बकवास कर रहा है। उसके बाद ये यही नहीं थमता, ये कहता है हमारे नौजवान जिनको छाती फुला कर चलना चाहिए वो छाती दबाकर बुज़दिलों की तरह चलते हैं, जबकि मुसलमानों के नौजवान छाती सीना फुला फुला कर चलते हैं और वो किसी से डरते नहीं हैं। नरभक्षी यहाँ पर फिर नहीं रुका, उसको लगा कि जब वो भौंकता है तो लोग उसको सुनते हैं, तो उसने अपनी भौंकार को और ज़्यादा वसी करा और भौंकता है। नरभक्षी कहता है कि जितनी भी बीजेपी में मंत्री बनती हैं, औरतें, लड़कियां जो भी आती हैं, ये तमाम की तमाम दूसरे बड़े मंत्रियों के पहले बिस्तर गर्म करती हैं, फिर इनको कोई पद मिलता है। तो ये मैंने नहीं बोला, ये नरभक्षी स्वरानंद ने अपनी ही कम्युनिटी के लिए बोला। लेकिन कमाल है भाई, इनकी कम्युनिटी पे सब चुप रहे, कुछ नहीं बोले। हालांकि हमारे बारे में इसने बोला तो हमने देखिए इसके साथ क्या मामला करा, हमने इसके ऐसी ऐसी जगह से लात मारी कि आज ये हमारे मज़हब को छोड़कर हमारा नाम वापस कर कर यहाँ से जा चुका और इंशाअल्लाह जहन्नुम का ईंधन बनेगा। और जो ये चाहता था, नफ़रतें बांटना चाहता था, तो एक आतंकवादी का दूसरे आतंकवादी के साथ मिलन बहुत धूमधाम से हुआ, डासना मसूरी में हुआ और तमाम दुनिया ने देखा और तमाम दुनिया के मुसलमान जितने भी ईमान कामिल वाले हैं वो बड़े खुश हैं कि आज हमारा मज़हब एक ऐसे आतंकी से, एक ऐसे नरभक्षी से, एक ऐसे दोगले इंसान से पाक साफ हो गया जो पूरा का पूरा इस्लाम की ओढ़नी ओढ़ कर इस्लाम पे नहीं था, एक पूरा का पूरा यजीदी सोच वाला था, एक यहूदी सोच वाला था जो इस्लाम को सेंध लगा रहा था, आज वो इस्लाम से बर्खास्त हो गया। तो तमाम कम्युनिटी के लिए बहुत खुशी की बात है, तमाम मेरे शिया हजरात के लिए, मेरे सुन्नी हजरात के लिए, तमाम उन लोगों के लिए, तमाम उन भारतीयों के लिए जो वाकई इंसानियत की बात करते हैं, तमाम उन भारतीयों के लिए जो वाकई यहाँ की एकता और अखंडता की बात करते हैं, आज उनके लिए बहुत ज़बरदस्त गुड न्यूज़ है कि WASIM RIZWI हमारा नाम हमें लौटाकर गुफाओं की औलाद गुफाओं में वापस जा चुका है, जहां वो एक आतंकी के साथ मिलकर फिर गदर पीटेगा और वहाँ से भी वो लात खाएगा। यानी नरभक्षी स्वरानंद के साथ जाके उसने अपनी टीम मजबूत करी है। अब दो सुअरों का झुंड बोलकर, जब, जब दो सुअरों का झुंड जमा होगा और जब वो बोलेगा तो आप देखिए कितनी नफरतें फैलाएगा। अब ये उत्तर प्रदेश की सरकार पर डिपेंड करता है, उत्तर प्रदेश की जनता पर डिपेंड करता है, खासकर डासना मसूरी की जनता पर डिपेंड करता है कि इन दोनों बेलगाम घोड़ों को जो सिर्फ नफरती आतंकी हैं, इनको किस तरह मज़ा चखाया जा सकता है। इनको मज़ा चखाएं, इनको डासना मसूरी से ऐसी ऐसी जगह से लात मारें कि ये वहाँ पर ना नज़र आकर किसी ऐसी गुफा में मूत्रो कोला पीते हुए नज़र आएँ और ऐसी जगह चले जाएं जहाँ पर ना ये दीन की बात करें, ना दुनिया की बात करें, ना हिंदू मज़हब की बात करें, ना ये भारत के माहौल को ख़राब करने की बात करें। तो बस यही है कि मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। आज इस्लाम की लाज हमें मिल गई, आज इस्लाम की लाज रह गई और WASIM RIZWI गू खाकर इस्लाम से खारिज हो गया और आज इसने खुद कह दिया कि नहीं, मैं इस्लाम के अंदर दाखिल नहीं हूँ। ये एक त्यागी मज़हब में चला गया है और इसने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है और ये एक ऐसा धर्म परिवर्तन है जहाँ हम और हमारा समाज बहुत ज़्यादा खुश है कि खस कम जहाँ पाक, एक ऐसी गंदगी हमारे मज़हब से साफ़ हुई कि जिसने हमारी ज़िंदगियाँ हराम कर रखी थी, हमारा नाम चुरा कर हमें बदनाम कर रहा था और आज ये हमारे मज़हब से दफ़ा होकर दूसरे मज़हब में जाकर रायता फैलाएगा। आप इंतज़ार करिए कि उस मज़हब से भी इसको कितनी जल्दी लातें पड़ती हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। लाइव अच्छा लगता है तो आप तमाम लोग इसको शेयर करें, मेरी आवाज़ को बुलंद करें। आज बहुत खुश हूँ मैं क्योंकि WASIM RIZWI पर सबसे ज़्यादा अगर लाइव बनाए और रिपोर्टिंग करी, इंटरव्यूज़ दिए तो वो मैंने करे और इसको मैंने छठी का दूध ऐसा याद दिलाया कि ये हमारा नाम वापस करके गुफा में वापस जा चुका है। शुक्रिया आप तमाम लोगों का कि बेवक्त मेरे साथ जुड़े। शुक्रिया एमडी गुड्डू साहब, शुक्रिया मोहम्मद मेहरबान साहब, शुक्रिया तमाम लोग जो इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं कि आप लोग इस वक्त मेरे लाइव पर आए। आप तमाम लोगों का शुक्रिया। ज़िंदगी रही फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
शुभ रात्रि।